अंजले आई अंजले अंजले आई अंजले मात तुम वाँ दोस्तों बंदर धरती के सबसे एनोके जियो में से एक है क्योंकि हर दिन ये कुछ न कुछ ऐसी हरकते करते रहते हैं जिनको देखकर सबके चेरे पर असी आई जाती है और आज जम भी आपके लिए बंदरों से जुड़ी कुछ ऐसी वीडियो किलिप्स लेकर आए हैं जिनको देखकर आप भी अससकर पागल हो जाएंगी तो चलिए फिर बिना टाइम बरबात किये सुरू करते हैं आज की इस कमाल की वीडियो को सबसे पहले इस वीडियो में एक बंदर बंदर की पीट पर सवार हो जाता है और फिरी में राइट करने लगता है जैसे मनों यहाँ पर इस बंदर के बापका ही राज हो लेकिन यह बंदर यहाँ पर ही नहीं रुका क्योंकि इसके बाद भी इसने उल्टी सीधी कुरापाते करना सुरू कर दी और साथ में यह सरारती बंदर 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 की पीट पर बेटे हुए दोसरे छोटे बंदर की पूंच भी खीचने लग जाता है दोस्तों यहाँ पर आप साप तोर पर देखी सकते हैं कि बकरी के भागने के बाद भी यह बंदर नीचे नहीं उतरता है और चिपक कर इसकी पीट पर ही बेटे रहता है वाकई में जो भी हो इस बंदर ने तो मोजी कर दी अब अगली इस वीडियो को देखिए जहाँ पर यह बंदर कापी देर से इस चिकन के सामने उचल उचल कर नाच रहा है अब यहाँ पर इस बंदर के डांस करने का कारण क्या है इस बारे में तो हमें जानकारी नहीं है लेकिन बंदर जिस तरह नाच रहा है वाकई में कापी कमाल का लग रहा है दोस्तो बंदर का ये डांस हमें और आपको साइध पसंद आ रहा होगा लेकिन सामने वाले चिकन को इसका ये डांस कता ही पसंद नहीं आया क्योंकि उसने थोड़ी देर बाद इस बंदर के डांसे परिशान होकर इसे यहां से भगा दिया यहां पर आप देखेंगे कि एक बंदरों की टोली के बीच में एक केकड़ा फच जाता है और केकड़े को देखते ही सबी बंदर हरकत में आ जाते हैं क्योंकि ये सबी बंदर बारी बारी से इस केकड़े को छेड़ने लग जाते हैं और इस दोरान ये केकड़ा भी इनका कुछ नहीं भी गाड़ पाता है अब इन बंदरों की टोली को कौन समझाए कि वो कोई एलियन नहीं बल्कि एक केकड़ा है ये बंदर भाई साब अपने हाथ में एक बलून पकड़ की उसे अपने दातों से काड़ने की कोशिस कर रहे थी और ये अपनी इस कोशिस में कामियाब भी हो जाते हैं लेकिन इनके लिए दुखी बात ये रहती है कि इनका जो बलून होता है वो कहीं गायव हो जाता है अब दोस्तों हम लोग तो इस बात को अच्छे से जानते हैं कि बलून का फूडने के बाद क्या होता है पर इस बंदर को तो ये जादू से कम नहीं लग रहा है और इसी वज़े से ये बेचारा अपने हाथों में उसे ढूंड रहा है देखे इस बंदर को जो कैसे इस कुटे से अपनी इज़द बचा रहा है अरे भाई जब इतनी सरमा रही थी तो पेंटी पैन लेता यहां पर ये बंदर इस सक्सी जल्दी से केला चीन कर खाने की कोशिस करता है लेकिन इस दोरान ये कुछ ज़्यादा इपूर्ती दिखा देता है और वो कहते हैं ना कि जल्दी का काम सेतान का होता है और कुछ ऐसा यहां पर भी होता है क्योंकि बंदर के हाथ में केला बिलकुल भी नहीं लगता है और पता नहीं का गायब हो जाता है दोस्तों ये बंदर एक कोका कोला की बोतल को पकड़के उसे गटकने में जोटा हुआ था लेकिन इस दोरान इसके सामने एक दूसरा बंदर भी था जो भी अपनी इस्तिदारी मांग रहा था पर यहाँ पर साइध ये बंदर उसके साथ समझोता करने के लिए तेयार नहीं था और इसी वज़सी वो बंदर एक तरकीब लगाता है और ज्यों पहले वाला बंदर कोका कोला को पीने की कोशिस करता है तो दूसरे वाला बंदर उसे पीछे से पकड़के उल्टा कर देता है जिसके चलते सारा का सारा कोका कोला नीचे एक गड़े में आकर गिर जाता है और बेचारा पहले वाला बंदर तो कोका कोला को ढूंडता है रह जाता है और इसी बीच फाइदा उठा कर गड़े में भरे वे कोका कोला को दूसरे वाला बंदर गठक जाता है दोस्तो इस वीडियो के अंदर एक छोटा सा बंदर एक बड़े से ओरंगटान के मूँ से खाना चीनने की कोशिस कर रहा होता है लेकिन जनाब को अपनी इस गल्थी की सजा तुरंती मिल जाती है क्योंकि ये बड़ा सा ओरंगटान उसे पकड़ के अच्छा का सा सबक सिखा देता है अब हमें नहीं लगता कि कभी ये बंदर दुबारा किसी ओरंगटान से पंगा भी लेगा दोस्तो जब औरंगटान की बात हो रही है तो जरा इस वीडियो को भी देख लीजिए जिसमें घूमने गए एक टूरिस्ट का चस्मा एक औरंगटान की बाड़ी में गिर जाता है जोई बाड़े के अंदर चस्मा गिरता है तो तुरंटी ओरंगटान वहाँ पर आ जाता है और उस चस्में को उठा कर लगाने की कोशिज भी करता है और इस दोरान इस ओरंगुटान को चस्मे को लगाने में भी ज़्यादा परेशानी नहीं होती है क्योंकि एक दो प्रियास के बादी ये बड़ी आसान इसी चस्मे को अच्छे से लगा भी लेता है दोस्तो वेसे आपके समझदार और उरंगुटान पर क्या विचार है हमें कमेंट बोक्स के माद्यम से जरूर बताएगा इस गाड़ी का मालिक अपनी कार किसी से बंद करके जाना भूल जाता है और इसी बात का फाइदा उटा कर यहां पर कुछ बंदर आ जाते हैं और पिर आने के बाद बिना किसी रोक तोक की सीधा कार के अंदर घुजाते हैं और कार के अंदर पढ़े सारे खाने को उठा कर बाहर आ जाते हैं वेसे दोस्तों कोकाकोला पीने में ये बंदर भी कापी आगे हैं जो कि सबसे पहले तो पताने कहां से एक कोकाकोला की बोतल ले आता है और पिर बड़े इत्मिनांसे आकर एक दिवार पर बेट जाता है और कोकाकोला की घुटक खींचने लगता है परसाइद यहां पर इस बंदर को कोका कोला का स्वाद अच्छा नहीं लगा और इसी वज़े से एक दो घूट पीने के बाद यह कोका कोला की बोतल को नीचे गिरा देता है अगली इस वीडियो में एक कुट्टा बंदर के सामने आकर उबासी लेने लगता है लेकिन इसकी उबासी की वज़े से सामने वाला बंदर परिशान हो जाता है और कुट्टे को यहां से जाने की चेताउनी देता है लेकिन यहां पर कुट्टे भाई साब भी सीधे तोर पर कहां जाने वाले थे इन्हें भी कुछ करने की चुलमची थी और इसी वज़े से कुत्ते की हरकत के चलते यहाँ पर बंदर का पारा चड़ जाता है और जिसके बाद वो अपने पास में पड़ी लकडी उठा लेता है और फिर कुत्ते की सिर पर एक जोड़दार सोट मार देता है लेकिन दोस्तों जो भी हो अब इस कुत्ते की अकल ठिकाने अच्छे से लगी गई होगी यहाँ पर एक कुत्ता बंदर की खाने को चुरा कर खाने लगता है जिस पर पहले तो यह बंदर इस कुत्ते को कुछ नहीं काता है लेकिन जब पानी सर्शियों पर जाने लगता है और पिर अपने इसकिल के दम पर पिछले पेरों की मदद से खाने के बरतन को अपने ओर खीच लेता है लेकिन भाई साब अभी यहां पर इस बंदर को गुसा आच चुका था और इसी वज़े ची अभी यह कुत्ते को सबक सिकाने पर भी उतर आता है और पहले तो कुट्ते के मूँपर लगातार थपड़ों की बरसाद करता है लेकिन जब इसके बाद भी इसका मन नहीं भरता है तो फिर ये अपने आस-पास पड़ी पॉलितिन को उठा कर कुट्ते के ओम पर फेकने लग जाता है हालां कि यहां पर पॉलितिन फेंकने के बाद भी इस बंदर का गुस्सा सांत नहीं होता है और यह लगातार कुट्टे को सबख सिकाते रहता है अब जो भी हो इस कुट्टे को यह बात तो समझ में आ गई होगी कि आज इसने बहुत गलत जगर पंगा लिया है अब जराई सरारती बंदर को भी देख लीजी जो की कापी देर से इन टाइगर के बच्चों को परिशान कर रहा है और बार बार पेड़ के टैनी से लटक कर इनके कभी कान कीशता है तो कभी फूच या पिर कभी अन्ये पाट को छूता है आलांकि इस दोरान इससे ये टाइगर के बच्चे भी कापी ज़्यादा परिशान हो जाते हैं और इसी वज़ज़ से ये कापी बार इसे पकड़ने की कोशिज भी करते हैं लेकिन ये फूर्तिला बंदल लगातार इनसे बस्ते रहता है और अपनी अरकत को भी लगातार जारी रखता है मतलब आप देखी सकते हैं कि मौका पढ़ने पर बंदल टाइगर जैसे खतरनाग जानवर को भी परिशान करने से पीचे नहीं हटते हैं दोस्तो हो सकता है आज की वीडियो में से आपने कुछ वीडियोस पहले भी देखी हो लेकिन हम आपको बता दे जिस वीडियो में आपने इन वीडियोस को देखा है उसको दर असल यूट्यूब ने डिलिट कर दिया था और इसी वज़े से हमने आपको कुछ बेतरी इन वीडियो किलिप्स फिर से दिखा दिया खेर जो भी हो आसा करते हैं आपको वीडियो जरूर पसंद आये होगी अगर हाँ तो वीडियो को लाइक जरूर करना तो जल्दी मिलते हैं एक ले वीडियो में एक नई टोपिक के साथ तब तक के लिए बाई